Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आप सबों का आपके अपने YouTube channel shiksha with aayush में। और दोस्तों मैं Ayush आप सबों के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं जो कि आपका platform static GK volume second का वीडियो होगा। और इस वीडियो सीरीज़ में हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर सेवन करेंगे। अगर इसके पीछे के वीडियोज़ को आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन से जाके आप लोग इसको देख सकते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का वीडियो। साथ ही दोस्तों एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप सबसे निरंतर बना रहेगा, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल से अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं, नए हैं चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक कर लीजिएगा। तो आइए फ्रेंड्स हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। तो पहला जो प्रश्न है वह है आपका कि धोती गमछा कहाँ के देशज वस्त्र का प्रतीक है। तो देखिए धोती गमछा की बात करेंगे तो यह जो है सो आपके असम का, ठीक है। धोती गमछा किस जगह पे जो है सो आपका पहना जाता है, तो यह आपका असम का ट्रेडिशनल ड्रेस है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला जो प्रश्न है वह देखेंगे। अगला प्रश्न है आपका कि भारतीय प्रतिभूति, ठीक है, भारतीय प्रतिभूति सिक्योरिटी और विनियमन बोर्ड कहाँ पर स्थित है। मतलब सेबी की बात हो रही है, security exchange board of India. तो अगर सेबी की बात करेंगे तो सेबी जो है यह आपका स्थित है मुंबई में, ठीक है। सेबी का जो हेडक्वार्टर है यह आपका कहाँ स्थित है, मुंबई में, ठीक है। पूछा किसके बारे में क्या है, तो सेबी के बारे में। और अगर देखते हैं सेबी के बारे में तो इसका जो स्थापना हुआ था वह आपका हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। फुल फॉर्म इसका क्या है, तो इसका फुल फॉर्म होता है security exchange board of India. साथ में अगर बात करेंगे अभी इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो वर्तमान में अभी सेबी के अध्यक्ष हो जाएंगे आपके अजय त्यागी, ठीक है। कौन हो जाएंगे, अजय त्यागी हो जाएंगे सेबी के अध्यक्ष, ठीक है। सेबी के अध्यक्ष कौन हो जाएंगे, तो अजय त्यागी इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। बढ़ेंगे तीसरे प्रश्न की तरफ। तो तीसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस हिमालयी पर्वतमाला में बनिहाल दर्रा स्थित है। तो देखिए बनिहाल दर्रा पूछा गया, तो बनिहाल दर्रा जो है यह आपका अवस्थित है पीर पंजाल में, ठीक है। कहाँ पे अवस्थित है, तो पीर पंजाल में। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है चौथा नंबर है कि मिनिस्ट्री ऑफ ऑटमोस्ट हैप्पीनेस के लेखक कौन है। तो देखिए बुक का क्या नाम है, मिनिस्ट्री ऑफ ऑटमोस्ट हैप्पीनेस। तो इस पुस्तक के लेखक की बात करेंगे तो इस पुस्तक के लेखक हो जाएंगे आपके अरुंधति राय, ठीक है। कौन हो जाएंगे, अरुंधति राय हो जाएंगे। बुक का क्या नाम है, तो ministry of utmost happiness. Right answer यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है पांचवा नंबर, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना और प्रबंधन करने का अधिकार देता है। तो देखिए भारत का जो आपका अनुच्छेद, संविधान के अनुच्छेद है जिसमें आपके किस बारे में बात की गई है, तो अल्पसंख्यकों को शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना और प्रबंधन करने का अधिकार देता है। तो ये जो आपका अनुच्छेद है यह जुड़ा है अनुच्छेद आपका अनुच्छेद नंबर तीस से, ठीक है। किससे जुड़ा है, तो यह आपका अनुच्छेद तीस से जुड़ा है। बात करेंगे बाकी के अनुच्छेद को देखेंगे तो जो आपका दिख रहा होगा आप अनुच्छेद सत्रह, जो कि कई बार पूछा भी जाता है। तो सत्रह जो है यह आपका किससे संबंधित है, तो यह जो है सो आपका संबंधित है अस्पृश्यता का उन्मूलन, ठीक है, छुआछूत वाला जो है उससे आपका संबंधित है अनुच्छेद सत्रह।
बाकी आपका छठा नंबर है कि कावेरी नदी का उद्गम कहाँ से होता है। तो देखिए कावेरी नदी के उद्गम की बात करेंगे तो इसका जो उद्गम होता है आपका अगर एग्जैक्ट देखेंगे तो वह जगह आपका बोला जाता है ताल कावेरी, ठीक है, क्या बोला जाता है? ताल कावेरी होता है। लेकिन अगर ऑप्शन से देखेंगे तो ऑप्शन में आपका पहाड़ियों से पूछा गया तो ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ, ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से जो है सो आपका कावेरी नदी का उद्गम होता है। और ब्रह्मगिरी पहाड़ियों के बारे में देखेंगे तो यह आपका कर्नाटक में अवस्थित है, ठीक है, किस राज्य में है? तो कर्नाटक में हो जाएगा आपका ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ। साथ ही एक अमरकंटक का जो पहाड़ है या पठार है यह भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से भी आपकी तीन नदियाँ निकलती है, एक आपकी नदी है नर्मदा, दूसरी नदी है आपकी सोन और एक नदी है आपकी महानदी, ठीक है, तीनों नदी जो है सो आपकी अमरकंटक की पहाड़ी से ही निकलती है। तो ये भी आपका कई बार पूछा जाता है। अगला प्रश्न है सातवां नंबर कि किस अम्ल के कारण शुक्र के वातावरण में घने सफ़ेद और पीले बादल होते हैं, ठीक है। तो क्या पूछा गया, किस अम्ल के कारण शुक्र के वातावरण, मतलब किसके बारे में बोला गया, शुक्र का वातावरण कहने का क्या मतलब, जो आपका शुक्र ग्रह है उसके वातावरण में घने सफ़ेद और पीले बादल होते हैं, तो वह जो होता है आपका सल्फ्यूरिक एसिड के कारण, ठीक है, किसके कारण, तो सल्फ्यूरिक एसिड के कारण जो है सो ऐसा होता है वहाँ पे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है आठवां नंबर की पानी के कितने तरफ, ठीक है, पानी से कितने तरफ से घिरे हुए भूमि का एक टुकड़ा प्रायद्वीप कहलाता है, ठीक है, पानी से कितने तरफ से घिरा हुआ भूमि का एक टुकड़ा जो है सो प्रायद्वीप कहलाता है। तो देखिए कोई जो प्रायद्वीप होता है, जैसे भारतीय प्रायद्वीप के बारे में सुने होंगे आप लोग, तो भारतीय प्रायद्वीप इस तरह का कुछ है, ठीक है, जो मतलब अपने अपने साउथ इंडिया का जो क्षेत्र है उसको प्रायद्वीपीय क्षेत्र बोलते हैं, या फिर उधर प्रायद्वीपीय पठार भी है या प्रायद्वीपीय नदियाँ भी बोला जाता है। तो इस तरह का जो टर्म यूज होता है, ठीक है, ये आपको तीन तरफ से घिरे हुए होते हैं, ठीक है, किससे घिरे हुए होते हैं, तो पानी से। इंग्लिश में इस प्रायद्वीप को जो है सो आपका पेनिसुला भी बोला जाता है, ठीक है, the land which is covered by water from three sides is called peninsula, ठीक है, ऐसा ज्योग्राफी के बुक में भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो वही आपका टर्म यहाँ पे दिया गया है कि प्रायद्वीप होता है, क्या होता है, तो वैसा भूभाग जो कि तीन तरफ से पानी से घिरा होता है उसको क्या बोलते हैं, प्रायद्वीप बोला बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही होगा, ठीक है। जो नीचे का जो भाग है आपका इंडिया का, ये आपका एक तरफ से देखेंगे तो प्रायद्वीप कहलाता है, या फिर आपका जो सऊदी अरब वाला एक होता है, अरब का जो क्षेत्र है, ये भी आपका इस तीन तरफ से ऐसे पानी से घिरा होता है, फिर ये आपका एशिया कॉन्टिनेंट में ही है। राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी वाला है। अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे तो अगला प्रश्न है आपका कि मानव शरीर के किस पीएच सीमा के भीतर काम करता है, ठीक है, मानव शरीर जो होता है सो किस पीएच सीमा के भीतर काम करता है, तो यह जो है सो आपका काम करता है 7.0 से 7.8 तक, ठीक है, किससे, तो 7.0 से 7.8 तक। राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है दसवां नंबर की भारत के संविधान, ठीक है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत रत्न पुरस्कार का प्रयोग प्राप्तकर्ता के नाम के साथ उपसर्ग या प्रत्यय के रूप में नहीं किया जाता है, तो किसके साथ या नहीं किया जाता है, तो अनुच्छेद 18 के 1, ठीक है, किसके साथ, तो अनुच्छेद 18 के 1 के साथ यह आपका उपयोग नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही होगा।
अगला है प्रश्न आपका ग्यारहवां नंबर है कि भूविज्ञान की वह शाखा, ठीक है, भूविज्ञान की वह शाखा जिसमें डायनासोर्स का अध्ययन किया जाता है वह किसकी एक शाखा का उदाहरण है? तो भूविज्ञान की वह शाखा जिसमें डायनासोर का अध्ययन किया जाता है वह आपका हो जाएगा जीवाश्म विज्ञान, ठीक है। किससे संबंधित होता है? तो जीवाश्म, जीवाश्म विज्ञान से संबंधित है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है आपका बारहवां नंबर की निम्नलिखित में से कितने किसने एक उत्प्रेरक के रूप में प्लैटिनम का पहला प्रक्षेपण किया और तथ्यों के समान त्रिकों की खोज की जिसमें तथ्यों की आवर्त सारणी का विकास हुआ, मतलब ट्रायाड, ठीक है, ट्रायाड के बारे में पूछा जा रहा है। तो ट्रायाड का जो नियम है यह आपका किसके द्वारा दिया गया था? तो देखिए ट्रायाड का जो नियम है यह आपका दिया गया था, ठीक है, डोबराइनर के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा दिया गया था? तो डोबराइनर के द्वारा। पूरा नाम क्या है? तो जोहान बुलगैंग, ठीक है, वुल्फगैंग डोबराइनर इनका पूरा नाम है, ठीक है। राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। आप लोग पढ़े होंगे पीरियोडिक टेबल के अंदर में एक आपको ऑक्टेट रूल होता है और एक आपका होता है ट्रायाड। तो ट्रायाड के बारे में इस प्रश्न में पूछा गया। तो ट्रायाड जो होता है वह किसके, किसके द्वारा दिया गया था? तो डोबराइनर के द्वारा दिया गया था। और अभी जो आपका आधुनिक आवर्त सारणी है यह किसके द्वारा दिया गया है? तो यह जो है सो आपका मोसले के द्वारा दिया गया है। साथ ही में एक ऑप्शन यहाँ पे आपको माइकल फैराडे दिया गया है, ठीक है। तो माइकल फैराडे भी आपके एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके आविष्कारक हैं। तो आप लोग को अगर पता है कि माइकल फैराडे ने किस चीज़ का आविष्कार किया तो कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर इस चीज़ को मेंशन कीजिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है आपका कि खूब लड़ी मर्दानी से वो तो झांसी वाली रानी थी, किसके द्वारा लिखी गई थी? तो देखिए यह जो प्रश्न है आपका अभी हाल ही में जो NTPC का एग्जाम चल रहा है उसमें आपका पूछा गया था। तो प्रश्न क्या है कि खूब लड़ी मर्दानी से वो तो झांसी वाली रानी थी, तो यह जो है सो यह आपका लिखा गया था यह कविता सुभद्रा कुमारी चौहान जी के द्वारा, ठीक है। सुभद्रा कुमारी चौहान जी के द्वारा यह पुस्तक जो है सॉरी पुस्तक नहीं, यह आपकी कविता है जो कि लिखी गई थी। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या है? Option number B. नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों चौदहवां नंबर है कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई में पहला विनिमय व्यापारिक सूचकांक व्युत्पन्न अनुबंध डैश के द्वारा किस वर्ष में व्यापार किया गया था? तो यह किसके द्वारा व्यापार किया गया था? तो यह आपका किया गया था, सबसे पहले कब किया गया था यह पूछा जा रहा है। तो देखिए सबसे पहले यह आपका व्यापार 2000 में किया गया था। किस तरह का व्यापार था? तो exchange trade index derivative contract, ठीक है। यह आपका जो है सो बीएसई का कुछ रूल टाइप का होगा या कोई आपका एक्ट होगा, तो उसके तहत पूछा जा रहा है कि पहला व्यापार कब किया गया था, तो वह जो है सो आपका 2000 में किया गया था। साथ ही अगर बीएसई के बारे में देख लेते हैं तो बीएसई के बारे में जैसे जनरल प्रश्न पूछ देता है कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है इसकी स्थापना कब हुई थी, तो यह जो है सो आपका अठारह सौ पचहत्तर में, ठीक है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ पचहत्तर में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का आपका स्थापना किया गया था। साथ ही अगर बात करते हैं बीएसई के अगर कुछ और तथ्य के बारे में तो यह पूछा जाता है कि आपका कहाँ पे अवस्थित है, तो यह आपका मुंबई में स्थित है और भारत के साथ साथ एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज बाजार है।
और यह स्थित कहाँ पे है? तो मुंबई के दलाल स्ट्रीट पे, ठीक है। अगर पूछ दिया जाए तो दलाल स्ट्रीट पे जो है यह आपका अवस्थित है। अगला प्रश्न है पंद्रहवां नंबर है कि भारत के जैव मंडल संरक्षित क्षेत्र, ठीक है, भारत के जैव मंडल संरक्षित क्षेत्र के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा जैव मंडल संरक्षित क्षेत्र नहीं है, ठीक है। तो कौन सा जो है सो आपका संरक्षित क्षेत्र नहीं है तो वह बताना है। देखिए अगर देखेंगे तो भारत में कुल आपका 18, ठीक है, कुल जो है सो 18 जैव मंडल जो है सो संरक्षित क्षेत्र है। इसमें से आपको बताना है चारों में से कि कौन सा नहीं है। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, ठीक है। दाचीग्राम जो अभ्यारण्य है कहाँ पे है? तो यह आपका जम्मू कश्मीर में दाचीग्राम। तो यह जो है सो आपके भारतीय जैव मंडल संरक्षित क्षेत्र में नहीं आते हैं। बाकी अगर देखेंगे अचान कमार की बात करेंगे या नोकरेक हो या अगस्त मलाई, तो ये तीनों जो है आपके बायो रिजर्व घोषित हो चुके हैं, ठीक है, बायोस्फीयर रिजर्व हैं। और अगर देखेंगे बाकी के ऑप्शंस को तो अचान कमार की बात करेंगे तो यह जो है सो आपका मध्य प्रदेश में है, ठीक है, यह जो संरक्षित क्षेत्र है मध्य प्रदेश में है। नोकरेक की बात करेंगे तो नोकरेक जो हो जाएगा यह आपका मेघालय में है, ठीक है, नोकरेक जो हो जाएगा यह आपका मेघालय में है। और अगस्त मलाई की बात करेंगे तो अगस्त मलाई जो है यह आपका कहाँ पे हो जाएगा? तो यह भी आपका तमिलनाडु में है, ठीक है, कहाँ पे है? तमिलनाडु में आपका हो जाएगा। और साथ में अगर देख लेंगे, अगर पूछा जाता है कि भारत में कुल कितने जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हैं तो टोटल संख्या की बात करें तो टोटल 18 जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हैं। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न सोलहवां नंबर की आर्कटिक, ठीक है, Arctic home of the Vedas पुस्तक के लेखक कौन है? तो बुक का क्या नाम है? Arctic home of the Vedas पुस्तक के लेखक। तो इस पुस्तक के लेखक आपके हो जाएंगे बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, कौन हो जाएंगे? Bal Gangadhar Tilak, option number D. अगला है आपका सत्रहवां नंबर प्रश्न है कि भारतीय संविधान का भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के लेखा नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के लिए एक स्वतंत्र पद प्रदान करता है? तो यह कौन सा हो जाएगा अनुच्छेद? तो अनुच्छेद नंबर 148, ठीक है, कौन सा? अनुच्छेद number 148, right answer option number A. अगर बाकी के अनुच्छेद को देखेंगे तो जैसे आपका 124 जो है यह आपका किससे संबंधित है? तो उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन से, ठीक है, 124 वाला किससे संबंधित होता है? तो उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन से संबंधित है। साथ में अगर अनुच्छेद 110 की बात करेंगे तो 110 जो है यह आपका मनी बिल, ठीक है, धन विधेयक से, धन विधेयक से यह आपका संबंधित है। और 343 वाला सभी लोगों को पता ही होगा कि संघ की राजभाषा से, ठीक है, किससे संबंधित होता है? तो संघ की राजभाषा से संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी। अगला है आपका अठारहवां नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने पीएम, पीएम 2.5 नामक एक उपकरण का आविष्कार किया है जो वाहनों में वा, वाहनों में रोशामक नालिका मतलब साइलेंसर पाइप के पास लगाने पर वायु प्रदूषण को नियंत्रित करेगा। तो इस तरह का जो है सो आपका एक उपकरण है, किसके द्वारा आविष्कार किया गया है? तो यह उपकरण का आविष्कार किया गया है देवायन साहा के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा? तो देवायन साहा के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही होगा। अगला प्रश्न है आपका 19 नंबर की माहेश्वर साड़ी, ठीक है, महेश्वरी साड़ी से संबंधित महारानी निम्न में से किन का एक नाम है? ठीक है, महेश्वरी साड़ी से संबंधित महारानी कौन थी जिनका नाम जो है सो यहाँ पे उल्लेखित किया गया है? तो आपकी हो जाएंगी अहिल्याबाई होलकर। ठीक है, कौन हो जाएंगी? अहिल्याबाई होलकर। कहाँ की महारानी थी? तो यह आपकी इंदौर की महारानी थी। नेक्स्ट है आपका बीसवां नंबर प्रश्न है कि आठ बार में आठ बार के विश्व चैंपियन स्क्वैश खिलाड़ी निकोल डेविड किस देश के हैं? तो देखिए आठ बार के विश्व चैंपियन स्क्वैश खिलाड़ी निकोल डेविड जो हैं ये आपके किस देश से संबंधित है? तो यह आपके संबंधित है मलेशिया से। ठीक है, किस देश से संबंधित हो जाएंगे? तो मलेशिया से संबंधित हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी। तो दोस्तों आशा करते हैं कि वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और साथ में अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल से ज़रूर जुड़ जाइएगा। एक और आप सबों के लिए इंपॉर्टेंट एक नोटिस समझ लिए कि अभी जो है सो आपका एक एक सेट ही डेली प्रोवाइड किया जा रहा है। ठीक है, इस वीडियो से आपका एक एक सेट ही प्रोवाइड किया जाएगा। बाकी आपका जो है सो थोड़ा सा व्यस्तता है निजी कारणों की वजह से, तो जल्द ही जो है सो आपका आगे चल के पाँच पाँच सेट का दो दो वीडियो डेली करके मैं आगे कवर करा दूंगा। अभी फ़िलहाल मैं दो तीन दिन से वीडियो को भी नहीं कर पा रहा था, तो इस वजह से थोड़ा सा कुछ था निजी कारण की वजह से नहीं कर पा रहा हूँ। अभी भी थोड़ा सा टाइम कम मिल पा रहा है, तो इस वजह से जो है सो आपका एक एक सेट अभी फ़िलहाल मैं डेली प्रोवाइड कराऊँगा और जल्द ही आपका अप्रॉक्सीमेटली चार पाँच या छः दिन के बाद जो है सो आपका पाँच पाँच सेट करके जो है सो दो दो वीडियो आपका डेली कवर हो जाएगा पाँच पाँच सेट करके। तो आपका exam group D exam start होने से पहले मैं बुक को पूरा प्रयास करूंगा कि कंप्लीट करवा दूं, तो इसके लिए थोड़ा सा क्षमा चाहूँगा। आशा करते हैं कि सभी लोग इस चीज़ को समझेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए फ्रेंड्स बहुत बहुत धन्यवाद।